हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और मेरे क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम इम्तियाज़ अहमद की बिहार एक परिचय का ऑब्जेक्टिव प्रश्न को डिस्कस करेंगे। आज का चैप्टर है बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष। बिहार में स्वतंत्रता संघर्ष के अंतर्गत है रचनात्मक चरण 1924 से 28 और बिहार। बिहार में साइमन कमीशन विरोधी आंदोलन एवं क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का द्वितीय चरण। तो चलिए शुरू करते हैं। रचनात्मक चरण 1924 से 28 और बिहार। पहला सवाल है, बिहार में महिलाओं की ऐसी सभा जिसमें चंदा में अपने आभूषण दिया करती थी। बिहार में महिलाओं की ऐसी सभा जिसमें चंदा में अपने आभूषण दिया करती थी, सर्वप्रथम कहाँ हुई? सर्वप्रथम सोनपुर में हुई। दूसरा सवाल है, बिहार में राष्ट्रीय कॉलेज और विद्यालय संबंध थे। बिहार में राष्ट्रीय कॉलेज और विद्यालय संबंध थे विद्यापीठ से। 1926 में ऐसी एक कॉलेज, 15 मिडिल और 10 प्राइमरी स्कूल बिहार में थे। बिहार में राम विनोद सिंह ने कहाँ एक खादी केंद्र की स्थापना किया था? मधुबनी। आचार्य कृपलानी की सहायता से किया था। 1926 में राजेंद्र प्रसाद के निर्देशन में पहली खादी प्रदर्शनी कहाँ लगाई गई थी? बिहार विद्यापीठ में। बिहारी स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का 21वां अधिवेशन कहाँ संपन्न हुआ? मोतिहारी में संपन्न हुआ। मुक्ति के संपादक थे मुक्ति के संपादक थे श्री निवारण चंद्र दास गुप्ता। अखिल भारतीय चरखा संघ का जन्म कहाँ हुआ था? पटना में। अखिल भारतीय चरखा संघ का उद्घाटन किया था गांधी जी ने। अखिल भारतीय चरखा संघ का उद्घाटन किया था गांधी जी ने। बिहार का कौन सा स्थान गांधी जी के शब्दों में तीर्थ स्थान था? बिहार का कौन सा स्थान गांधी जी के शब्दों में तीर्थ स्थान था? जीरादेई स्थान। यह राजेंद्र प्रसाद का जन्म स्थान था, इसीलिए इसे गांधी जी ने इसे तीर्थ स्थान कहा।
कौन सा जिला महात्मा गांधी के शब्दों में आधुनिक तीर्थ स्थान रहा था? कौन सा जिला महात्मा गांधी के शब्दों में आधुनिक तीर्थ स्थान था? दरभंगा जिला। खादी भंडारों के कारण महात्मा गांधी ने यह कहा था। अपने जनवरी 1927 के बिहार दौरे से गांधी जी ने दास स्मारक अधिकोष के लिए कितनी राशि इकट्ठी की थी? चालीस हजार छः सौ पचासी रुपये। महात्मा गांधी के रचनात्मक कार्यक्रमों में खादी का कार्यक्रम भी महत्वपूर्ण था। बिहार में खादी का कार्य आरंभ हुआ था 1921 से। मधुबनी में एक खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना की थी। मधुबनी में एक खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना की थी श्री राम विनोद सिंह ने। श्री राम विनोद सिंह ने। श्री राम विनोद सिंह ने इसकी स्थापना आचार्य कृपलानी की सहायता से की थी। अखिल भारतीय चरखा संघ की बिहार शाखा का मुख्यालय कहाँ स्थित नहीं रहा है? भागलपुर। पहले पटना, फिर मुजफ्फरपुर और अंत में मधुबनी में स्थित रहा था। मधुबनी में चरखा संघ का अपना भवन बनवाया गया। बिहार में खादी की काफ़ी प्रगति किनके नेतृत्व में हुआ? बिहार में खादी की काफ़ी प्रगति किनके नेतृत्व में हुआ? राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में हुआ। बिहार में साइमन कमीशन विरोधी आंदोलन। पहला सवाल है, बिहार में साइमन कमीशन के कुछ सदस्य महाराजा का आतिथ्य स्वीकार करने कहाँ पहुँचे? डुमरांव पहुँचे थे। दूसरा सवाल है, 16 नवंबर 1927 को प्रकाशित लीडर्स मैनिफेस्टो में इनमें से बिहार के किन नेता का हस्ताक्षर नहीं था? मजरुल हक। इनमें साइमन कमीशन की भर्त्सना की गई थी। इसमें प्रमुख नेताओं के हस्ताक्षर थे। बिहार में 1928 में हुए सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की, जिसमें बिहार में साइमन कमीशन का पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया गया था? सर अली इमाम ने की थी। यह सम्मेलन पटना में हुआ था।
साइमन कमीशन के पटना आने से कुछ दिन पूर्व 6 दिसंबर 1928 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन पटना में हुआ। इसकी अध्यक्षता की थी श्री अनुग्रह नारायण सिंह ने। बिहार में राजनैतिक पीड़ित दिवस कब मनाया गया था? 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस। 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस बिहार में राजनैतिक पीड़ित दिवस मनाया गया था। साइमन कमीशन पटना कब आया था? साइमन कमीशन पटना कब आया था? 12 दिसंबर 1928 में। बिहार में साइमन कमीशन के बहिष्कार के संयोजक थे देवकी नंदन। बिहार प्रांतीय सम्मेलन का 28वां सम्मेलन मुंगेर में उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, जिसमें स्वाधीनता का प्रतिपादन किया। कांग्रेस को अनुशंसा किया गया। 1 जनवरी 1930 को अपना लक्ष्य पूर्ण स्वाधीनता घोषित करे। वायसराय की 31 अक्टूबर की घोषणा की निंदा। ऑप्शन डी ये सभी, ये सभी हुआ था। Option D right answer. क्रांतिकारी राष्ट्रवाद द्वितीय चरण। पहला सवाल है, 1925 में बिहार उड़ीसा सरकार के मुख्य सचिव थे। 1925 में बिहार उड़ीसा सरकार के मुख्य सचिव थे श्री हेमंत। दूसरा सवाल है, दरभंगा जिला के दल सिंह सराय में 9 नवंबर 1928 की रात डकैती राजनैतिक डकैती से संबंध संभवतः संबंध था, स्वामी शंकरानंद से संबंध था। भगत सिंह बिहार आए। भगत सिंह बिहार आए 1928 में। श्री सचिन बख्शी थे। श्री सचिन बख्शी थे क्रांतिकारी। श्री सचिन बख्शी को बिहार में कहाँ गिरफ्तार किया गया? श्री सचिन बख्शी को बिहार में कहाँ गिरफ्तार किया गया? भागलपुर। इन्हें 16 जनवरी 1927 को भागलपुर से गिरफ्तार किया गया। निम्न में से किस पर तिरहुत षड्यंत्र केस का मुकदमा चला? योगेंद्र शुक्ल पर। श्री योगेंद्र शुक्ल को 10 वर्ष की कड़ी सजा हुई। इन पर मौलानिया कांड चंपारण जिला 6 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस के संबंध में भी मुकदमा चलाने वाला था।
बिहार में उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर 1928 के हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में हिस्सा लिया था। फणींद्रनाथ घोष ने। श्री मणिंद्र नारायण राय थे। श्री मणिंद्र नारायण राय थे क्रांतिकारी। श्री मणिंद्र नारायण राय पटना क्रांतिकारी पार्टी के नेता थे। बिहार युवक संघ की स्थापना हुई। बिहार युवक संघ की स्थापना हुई 1928 में। बिहार छात्र सम्मेलन के किस अधिवेशन में बिहार युवक संघ की स्थापना हुई? मोतिहारी। 12 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को बिहार नौजवान सम्मेलन पंडित प्रजापति मिश्र की अध्यक्षता में कहाँ हुई थी? मुंगेर में। बिहार के किस क्रांतिकारी नेता ने 14 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को प्रथम नौजवान दिवस मनाने का ऐलान किया? प्रोफेसर ज्ञान साहा ने। प्रोफेसर ज्ञान साहा क्रांतिकारी विचारधाराओं से प्रभावित थे। उसने भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त के चित्रों सहित एक इतिहास लिखी इतिहार लिखी, जिसकी बिक्री पटना में खूब हुई। पटना युवक संघ की स्थापना कब हुई थी? पटना युवक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1927 में। पटना युवक संघ की स्थापना किसने की थी? मणिंद्र नारायण राय ने। इसकी स्थापना मणिंद्र नारायण राय ने फूलन प्रसाद वर्मा के सहयोग से किया था। पटना युवक संघ के प्रथम अध्यक्ष थे। पटना युवक संघ के प्रथम अध्यक्ष थे कृष्ण बल्लभ सहाय। उन्नीस सौ उनतीस में युवक नामक मासिक पत्रिका निकाली गई थी पटना से। तरुण भारत संघ संबंधित था। तरुण भारत संघ संबंधित था मुजफ्फरपुर से संबंधित था। जगत नारायण लाल किस पत्रिका के संपादक थे? महावीर पत्रिका के संपादक थे। महावीर पटना का राष्ट्र साप्ताहिक था, जिसमें राजद्रोहात्मक लेख लिखने के कारण जगत नारायण लाल को गिरफ्तार किया गया था।
सरकारी गवाह बनने वाले बिहार के क्रांतिकारी थे फणींद्र नाथ घोष, मनोहर बनर्जी। ऑप्शन सी उपयुक्त ए और बी। फणींद्र नाथ घोष और मनोहर बनर्जी सरकारी गवाह बनने वाले बिहार के क्रांतिकारी नेता थे। बिहार में रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना किस क्रांतिकारी नेता ने की थी? बाबाजी ठाकुर प्रसाद ने। 1906 से 7 में पटना से द मदरलैंड नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? बाबाजी ठाकुर प्रसाद ने। बाबाजी ठाकुर प्रसाद दास ने। बिहार में रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना किस क्रांतिकारी नेता ने की थी? बाबाजी ठाकुर दास ने। 1906 से 7 में पटना से द मदरलैंड नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? बाबाजी ठाकुर दास ने। निम्नलिखित में कौन इतिहासकार बिहार में क्रांतिकारियों के सक्रिय समर्थक थे? यदुनाथ सरकार। अनुशीलन समिति क्या थी? अनुशीलन समिति क्या थी? क्रांतिकारी संगठन। चंपारण जिला के मौलिया डकैती केस के संबंध में सत्य है, यह राजनैतिक डकैती थी। इस केस के सिलसिले में योगेंद्र शुक्ल को 22 साल की सजा हुई। इस कांड में शामिल होने वाले कई व्यक्ति लाहौर षड्यंत्र केस से संबंधित थे। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी सत्य है। Option D right answer. Phanindranath Ghosh की हत्या करने वाले क्रांतिकारी थे चंद्रमा सिंह एवं वैकुंठ शुक्ल। फणींद्रनाथ घोष की हत्या के जुर्म में फणींद्रनाथ घोष की हत्या के जुर्म में मृत्युदंड की सजा किसे दी गई? वैकुंठ शुक्ल को। क्रांतिकारी party Hindustan socialist republican army का काम बिहार में किसे सौंपा गया था? फणींद्रनाथ घोष एवं भगत सिंह को। बिहार में गया षड्यंत्र केस क्रांतिकारी घटना कब घटी? जनवरी 1933 में घटना घटी।
गया षड्यंत्र केस 1933 से संबंधित नहीं थे फणींद्र नाथ घोष। हाजीपुर स्टेशन मास्टर 1931 हत्याकांड के मामले में किसको फांसी की सजा दी गई? रामदेनी सिंह को फांसी की सजा दी गई। हाजीपुर स्टेशन पर डाक का थैला लूटने के प्रयास में यह हत्या हुई थी। बिहार में चर्चित महिलाएं कुसुम कुमारी देवी एवं सुश्री गौरी दास थी, क्रांतिकारी थी। दशेर कथा जो क्रांतिकारी पुस्तक थी, दशेर कथा जो क्रांतिकारी पुस्तक थी कि इसके लेखक थे सखा गणेश देवस्कर। इस पुस्तक पर ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया था। चुनचुन पांडे थे, चुनचुन पांडे थे बिहार के क्रांतिकारी नेता। बिहार के क्रांतिकारी नेता चुनचुन पांडे थे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, थैंक यू.